ओम श्री गनेशा नमा दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों आप भगवान सनीदेव के आशिरवास से आपके साथ कुछ ऐसा होगा जो आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा इसलिए आप इस वीडियो में हमारे साथ अंते तक वैसे बने रहें और अंते तक आप इस वीडियो को पूरा देखें इस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें क्योंकि यह वीडियो आपकी रासी वालों के लिए अत्यांती महत्पून होने वाली है दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिशन की बेल को जरूर दबाएं जिससे आप तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसे रहेंगे आपके लिए आने वाले चार में हिट पूर दिन दोस्तो आपको केरियर में इस समय में रफ्तार दिखाई देगी व्यापारी जातकों को भी बिजनेस को विश्टार देने का मौका मिलेगा आर्टिक जीवन में आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे हाला कि कुछ खर्चे भी होंगे किसी ने बिजनेस से अधिक सफलता मिलेगी जियां दोस्तो आपकी आर्टिक इस दी मजबूत होगी केरियर में आपको अनुकूल फल प्राप्त होंगे व्यापार कर रहे जातकों को किसी गुप्त सुरोत से धनलाब होगा जियां दोस्तो उनके लिए ये समय अच्छा रहेगा जो जातक पार्टनर्सिप में बिजनेस कर रहे हैं सभी कारिये समय पर पूरे होंगे आज खर्चों के बावजूत धन की कोई कमी नहीं रहेगी आज रुका हुआ फसा हुआ धन आपको वापिस मिलने के योग रहेंगे आज केरियर में रफ्तार पकड़ने का अवसर प्राप्त होगा जिवन में तरक्की और पदोनती संबव है व्यापारी जातकों के लिए यह समय निवेस के लिए बेहत सफल रहने वाला है आप अपनी मेहनत के दम पर प्रेशानी का हल निकालने में आज काम्याब रहेंगे बोई बड़ा लेंदेन करते समय आप विसेश सावधानी बढ़ते हैं नोकरी पेसा जातकों को पतोनती और प्रगती का लाब संबव है जियां दोस्तों आज कारिये छेतर में प्रदर्शन करने का मौका भी आपको मिलेगा पारिवारिक जीवन बेहत अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ रिष्टा बहतर रहेगा इसके साथ साथ पारिवारिकी जीवन में सुक बना रहेगा संतान पक्ष को भी पढ़ाई में बहतर प्रदर्शन करने के मौके मिलेगे जियां दोस्तों जात्रों को सिक्षा में काम्या भी मिलेगी विदेश जाका सिक्षा प्राप्त करने का अवसर भी प्राप्त होगा आज छोटे भाई बहन आपका सयोग करते नजराएंगे दोस्तों विद्यारती अपना बहतर परदर्शन करने में सफल रहेंगे छात्रों को अधिक सफलता पाने के लिए और अधिक प्रियास करने होंगे जीवन साती की मदद से कारिये छितर में आपको कोई बड़ा लाग हो सकता है आपका जीवन साती आपका हर कारी में पूरा-फूरा सपोर्ट करेंगे और सयोग भी करेंगे यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो प्रेमी के साथ मिलकर कोई बड़ा निने आज आप ले सकते हैं स्वास्त के लिए इसा में उत्तम रहेगा स्वास्तमंदी समस्याओं से छोड़कारा मिलेगा हालाकि स्वास्त के लिए सही आपको सावधानी बरतनी होगी आज आपके सहास और प्राक्रमें विर्द्य होगी आपकी मुलाकात किसी खास सक्से भी हो सकती है जियां दोस्तों आपको अपनी महनत और प्रियासों में सफलता अविश्य मिलेगी ये समय आपके लिए भुश्य से की योजनाओं को अंजाम देने के लिए सबसे अच्छा समय रहेगा आपको अपना विवार सही योग आत्मक और सकार आत्मक रखना होगा दोस्तों आज आपके लिए क्या नेगेटिव रहेगा दिन की सुरुवात आज कुछ परेशानियों के साथ सुरू होगी जियां दोस्तों आज आपको आर्थिक समस्याओं से छूजना पड़ सकता है आज कामकाज में बाधाय आने से मानसिक चिंता और आर्थिक कष्ट भी संभव है विरोधि पक्ष आपकी प्रितिष्टा पर सवाल खड़े करने की कोशिस करेगा जियां दोस्तों कारिय चेतर में सीनियर्स की उपेक्षा करना आपके लिए उप्यूकत नहीं होगा भूमी भवन आधि का करिय विक्री है करने से पहले किसी वर्ष की सालामसोरा लेना ना भूले जियातों धन के लेन देन में विशेश साथानी रखें विशेश कर सनीवार और मंगलवार के दिन उधार देने से बचें आज आप अपने मन को नियंत्रन में रखें अगर आप वहान चाला रहे हैं तो वहान पर भी नियंत्रन रखने की जरूरत होगी अन्यता की गई गलती का बड़ा खाम्याजा आपको उठाना पड़ सकता है अस्पताल के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं इससे मानसिक और सारेरिक परिशारी बढ़ जाएगी और अनावसक धन खर्च बढ़ जाएगा जिया दोस्तो छात्रों और युवाओं में पढ़ाई में कुछ बाधाय आ सकती हैं कोई भी निरने लेने से पहले अपने किसी सुबचंत क्या बड़े बजुर्की राय लेना ना भूले कारियस तल पर अपने सयोग्यों से सावधान रहें सतरक रहें किसी भी कागजात पर पूरी जाच पटाल करके ही साइन करें वरना आपके साथ धोगा भी हो सकता है हाला कि आपके विरोधी आपका कुछ बिगाड नहीं पाएंगे फिर भी आप उनसे सतरक रहें दोस्तों आज आप अपनी हैसियत से जादा बड़ा वादा किसी से ना करी अन्यता पूरा नहोने पर आप लोगों की हसी का पात्र बन जाएंगे जीवन साथी के स्वास्त का ख्याल रखे प्रेम संबंदों में सोच समंद कर ही कदम बढ़ाएं अन्यता आपका प्मान भी हो सकता है आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी अगर आपने समय रहते अपने प्यार का इजहार नहीं किया तो संबह है कि आप जिसे पसंद करते हैं वे किसी और का हो जाए जियां दोस्तो उस वक्त आपके पास पच्चतावे के लावा कुछ नहीं बचेगा आपको अपनी लव लाइफ में बहुत संबल कर चलना होगा लव बैड्स के लिए यह समय बहुती सांदार सावित होने वाला है आपके प्यार और संबन्दों में गनिश्टा आएगी आज आपके पुराने दोस्तों में फिर से मुलाकात होगी यहां तक की जिनका ब्रेक अप हो चुका है उनके लिए भी यह समय सुब रहेगा आप और आपके पार्टर के बीच में आपसी सूजबूज भी बढ़ सकती है आप अपने लव पार्टर के साथ अधिक से अधिक समय व्यतित करें ताकि आप दोनों को एक दूसरे को समझने में आसानी हो सके अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो अब प्यार का इजहार करने के लिए परफेक्ट टाइम हो सकता है जिया दोस्तों आपको अपनी लव लाइफ में काफी सावधान रहनी की आवसेकता है इस वक्त आपकी लव लाइफ में कुछ रुकावेटे भी आ सकती है आपकी कुंडली बता रहिए अब आपकी लव लाइफ में चमक आएगी आपको अपनी लव लाइफ में कुछ जोकिम भी उठाने पड़ सकती है अगर आप धहरिये बना कर रखते हैं तो अब आपकी लव लाइफ में चमतकार होंगे आपका घर परिवार कैसा रहेगा आज आपका घर परिवार काफी हद तक सुचारू रूप से चलेगा यदि आप किसी काम के सिलसिले में अभी तक परिवार से दूर रह रहेते तो अब आप अपने घर वापस लोट पाएंगे और अपने परिवार के साथ भी कुछ समय बिताने की संभावना बन रहे है परिवार के बुज़ुर्गों से आपके संबंद अच्छे बन रहेंगे जिया दोस्तों यह समय पारिवारिक जीवन के लिए काफी अनुकूल रहने वाला है पारिवारिक सदस्टों में आपसी सामंजे से बढ़ेगा आपके परिवार की समाज में अच्छी पृतिष्टा बढ़ेगी मानसमान बढ़ेगा और पारिवारिक महावल सोहदपूर बना रहेगा आपको अपने परिवारिक जीवन में तालमेल बिठा कर चलना होगा आप अपने परिवार में सांती और सदभावना लाने के सभी प्रियास करेंगे और आपको परिवार के साथ साथ मिलकर आगे बढ़ना होगा आप काफी हग तक परिसानियों और समस्याओं से छुटकार भी इस समय पासकते हैं यदि आपका जीवन साथी कामकाजी है तो उसे अपने कारिये चित्र में सफलता मिल सकती है परिसेतिया काफी हग तक सुगम रहो जाएंगी और आपके दामपती जीवन में मदूर्ता और मजबूती आती चली जाएगी दोस्तों आपका स्वास्त कैसा रहेगा आज आप उर्जा से भरे रहेंगे और अपने सभी कारियों को दक्ष्टा के साथ पूरा कर लेंगे हलाकि आपको स्वास्ते जूड़ी परिसानियों से दोचार होना भी बढ़ सकता है जैसे कि जोडों में दर्द सिर दर्द जैसी समस्याओं से परिसान हो सकते हैं आप अपने स्वास्त को लेकर बिल्कुल भी रापरभाई ना बढ़ते हैं यदि कोई बिमारी बड़ा रू खूब ख्याल रखेंगे स्वास्त के लिए आसे यह समय आपके लिए मिला जूला रहेगा